किसान भाइयों, राम राम, जय जोहार। किसान भाइयों, आज आप लोगों का हमारे YouTube चैनल किसान समाधान में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, हम आशा करते हैं कि आपकी फसल तंदुरुस्त होगा, हरी भरी होगी और बहुत अच्छा कल्ले के साथ और कोई भी आप फसल की खेती कर रहे हैं, आपको अच्छा मुनाफा दे रहा होगा। किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम आपके खेत जो धान की फसल है, उस धान के फसल में लगने वाले एक प्रमुख रोग के बारे में जानकारी देने वाले हैं। किसान भाइयों, ये रोग हमारी फसल में लग जाने से पूरी तरह से हमारी फसल को बर्बाद कर सकता है। तो किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं, हमारे चैनल में अगर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास हमारा ये वीडियो शेयर ज़रूर करें। तो किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम आपको धान में लगने वाले एक मुख्य रोग, जिसे हम तना छेदक का रोग कहते हैं, जो कि हमारे फसल को लग जाने के बाद पूरी तरह से नष्ट कर सकता है। अगर हम इसका समय पर उपचार न करें तो सच में हमारी फसल को पूरी तरह से बर्बाद कर सकता है। तो किसान भाइयों, आज इस वीडियो में, में आप अंत तक बने रहें, क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपको हम पूरी दवाई और इसका ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी देंगे। इस वीडियो में आपको जानकारी जो मिलने वाला है वो है कि tanachhedak rog क्या होता है और ये tanachhedak लगता कैसा है, लगने का लक्षण और इसका हम उपचार किन-किन तरीके से कर सकते हैं। किसान भाइयों, tanachhedak जो रोग है वो मुख्य रूप से धान के फसल में अधिकतम देखने को मिलता है। धान के फसल के ये जो गभोट होता है, आप लोगों को मैं आगे दिखा रहा हूँ, जो गभोट होता है उसको काट देता है इल्ली के द्वारा, अंदर जो तना होता है उसको काट देता है। काट देने से जो फसल है वो पूरी तरह से बर्बाद हो सकता है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ tanachhedak rog लगा हुआ है। आप देख सकते हैं जो बीज का गभोट है, जो सूखा पत्तियाँ दिख रही है, वो tanachhedak के कारण सूख चुका है। वो जो है उसका गभोट होता है, जो तना होता है, उसको ये देख लीजिए, तना आ, कटने के बाद हम ऐसे पकड़ के अगर खींच दें इस तरह से, तो देख लीजिए ये तना जो है वो पूरी तरह सूख चुका है, क्योंकि तना का मुख्य भाग को इल्ली द्वारा काट दिया जाता है, काट देता है, जिससे हमारा वो तना पूरी तरह सूख जाता है। अब हमारा ये जो पेड़ है, जो धान का जो पौधा है, जो ये वाला जो तना है, वो हमारे धान के लिए कोई काम का नहीं है, क्योंकि वहाँ से हमें बाली नहीं मिलने वाली, धान का बाली नहीं निकलने वाला, जिसके कारण से ये आ, हमारा कोई काम का नहीं है। अब ये मुख्य रूप से ये जो रोग है लगता कैसे है, तो किसान भाइयों हम इसके लक्षण बता देते हैं। लक्षण लगने का लक्षण, जब हमारे फसल में जो मक्खी होता है, मक्खी अगर दिखने लगे, फसल के ऊपर मक्खी मंडराने लगे, तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पर tanachhedak होने वाला है। दूसरे जो होता है कारण ये कि हम यूरिया की मात्रा जो अधिकता होती है उसके कारण भी जो हमारे फसल जो होता है वो बहुत ज़्यादा मीठा हो जाता है, कोमल और मीठा हो जाता है, जिसके कारण भी tanachhedak लगने की एक समस्या बनी रहती है। तो किसान भाइयों, इसके जो मुख्य जो समस्या है ये ये दो कारण हैं जिससे हमारे फसल में tanachhedak लगने का एक डर बना रहता है। अब किसान भाइयों, इस तरह से अगर tanachhedak लग जाए और समय पर हम अपने फसल का इलाज ना करें तो ये हमारे पूरे खेत में जितने जगह में हमारा धान लगा रहेगा उसमें ये फैल सकता है। पहले ऐसे गोल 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 होता है और कई जगह पे वो एक अलग अलग भी रहता है, और लेकिन ये अक्सर ऐसे गोल तरीके से एक जगह पे लगता है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इस तरह से फसल में tanachhedak लगने से हमारे फसल पूरी तरह से ख़त्म हो सकता है, यहाँ से बालियाँ नहीं निकल सकेगी। तो हमें इसका समय पर हमें इलाज करना पड़ेगा। तो किसान भाइयों, अक्सर आप लोगों को देखना है कि इसके कारण हमारा जो फसल tanachhedak लगने के कारण हमारे फसल में उत्पादन की कमी हो सकती है, हो, हो जाती है, क्योंकि जिस कल्ले में, जिस गभोट में, जिस तना से हमारा धान की बाली निकलना चाहिए वो धान की बाली सूख जाया रहता है। कई बार हम tanachhedak के कारण धान की बाली सूखा बाली निकलता है, वो भी हमारा मुख्य कारण होता है tanachhedak, क्योंकि जो तना का जो मुख्य भाग होता है जहाँ से बाली निकलना चाहिए उसको इल्ली द्वारा काट दिया जाता है, तो वो हमारा फसल को बर्बाद कर देता है। दूसरा किसान भाइयों, यहाँ पर ये है कि ये पहले तो अक्सर हम देख देखने को मिलता था कि फसल में धान के बाली के समय ही tanachhedak लगता था, लेकिन अब जैसे ही हम धान की रोपाई कर देते हैं, आठ पंद्रह बीस दिन होता है और वहाँ tanachhedak लगना शुरू हो जाता है। इसका कारण ये होता है कि हम ज़्यादा यूरिया का इस्तेमाल करते हैं और ज़्यादा हम डीएपी का इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण भी होता है। लेकिन अब आप लोग ये देख लीजिए, यहाँ पर ये इस तरह से कि ये मर चुका है, क्योंकि मैं इलाज कर चुका हूँ, इसमें दवाई का छिड़काव कर चुका हूँ। ये जो है इल्ली, इसी तरह का इल्ली हमारे तना के फसल के जो तन, धान के फसल के तना के अंदर इस तरह से इल्ली रहता है जो काट देता है बीज को। इसके कारण हमारा वो जो तना है फसल का, जो हमारे फसल का जो तना है वो सूख जाता है। सूखने से वो वहाँ पर हमारा तना में वहाँ पे हमें बाली नहीं मिल सकता। अब किसान भाइयों, इसका हम मुख्य रूप से देखा जाए तो इलाज हम कैसे करें। अब बताया आपको, मक्खी अगर ऊपर दिखने लगे तब भी tanachhedak लगने की समस्या दिखना है, तो इस तरह से हमें अगर लक्षण दिखे तो हम तत्काल अपनी दवाई, खेत में दवाई का छिड़काव कर सकते हैं। अब मुख्य रूप से इस तरह के फसल से हमें बचाना कैसे चाहिए, हमारे इस रोग से हमें हमारे फसल को बचाना कैसे है, तो इसके बारे में आपको बता दूं किसान भाइयों कि अगर हमें इक्का दुक्का कहीं कहीं पर अगर लक्षण दिखे tanachhedak का या कहीं कहीं थो, थोड़े बहुत तो आप 505 का छिड़काव कर सकते हैं। 505 की बहुत सारी वैरायटी आती है तो एक नॉर्मल मतलब कहा जाए तो मीडियम रेंज का आप 505 छिड़काव कर सकते हैं। आ, उसके साथ में आप एसीफेट का भी उपयोग करें क्योंकि जो अंडा होता है इल्ली का उसको एसीफेट ख़त्म कर देता है जो बचा हुआ तो एसीफेट का ज़रूर छिड़काव करें। इसके अलावा किसान भाइयों अगर ज़्यादा बढ़ गया है और आपके फसल मतलब ये tanachhedak कम होने का नाम ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है तो उसके लिए आपको बता दूं आप बाइफेंथ्रिन एक अच्छी क्वालिटी का एक अच्छा कंपनी का बाइफेंथ्रिन ज़रूर उपयोग करें। बाइफेंथ्रिन को आपको प्रति एकड़ लगभग लगभग तीन सौ एम एल तीन सौ एम एल तीन सौ से साढ़े तीन सौ एम एल प्रति एकड़ की दर से आप छिड़काव करें। बाइफेंथ्रिन के साथ आप एसीफेट ज़रूर मिलाएं क्योंकि एसीफेट आपका दो काम करता है। एक तो तना के अंदर कीड़ा रहता है तो आसानी से हम सामान्य रूप से इसको कीड़ा को मार नहीं सकते, तो वो एसीफेट गैस बनाने का काम करता है और गैसी गैस द्वारा वो जहर को अंदर तना के अंदर डाल करके गैस द्वारा जाकर उस कीड़े को मारता है। तो एसीफेट और दूसरा जो अंडा जो होता है जो उसके उसको भी ये एसीफेट ख़त्म कर देता है। और दूसरा ये है कि बहुत सारी जो चूसक होता है हल्का फुल्का वो उसको भी साफ एसीफेट कर देता है। तो इस तरह से हम अपने फसल को इन दवाइयों से हम बचा सकते हैं किसान भाइयों। तो धन्यवाद किसान भाइयों।